सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपकी संस्कृत अध्यापिका Meenakshi Singhal, Bright Scholar senior secondary school की ऑनलाइन कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम पाठ चार धातु परिचय पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको पाठ दो और तीन में जो पढ़ा था उसके बारे में पुनरावृत्ति कराऊंगी। पाठ दो में हमने शब्द परिचय सीखा था, जिसके अंतर्गत हमने पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग तीन लिंगों के बारे में पढ़ा था। पुल्लिंग के अंतर्गत हमने अकारांत शब्द सीखे थे, जैसे छात्रः, छात्रौ, छात्राः, बालकः, बालकौ, बालका, शुकः, शुकौ, शुकः। उसके बाद स्त्रीलिंग शब्दों के अंतर्गत हमने आकारांत शब्दों के बारे में पढ़ा था, ललना, ललने, ललना, लता, लते, लता। इसके बाद हमने नपुंसकलिंग शब्द पढ़े थे, जिसके अंतर्गत हमने पुष्पम, पुष्पे, पुष्पाणि, पत्रम, पत्रे, पत्राणि आदि शब्दों के बारे में पढ़ा था। अगले पाठ में हमने इन शब्दों के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम शब्दों के बारे में पढ़ा था, जैसे बालकः, बालकौ, बालका, इनके स्थान पर हम स, तौ, ते का प्रयोग कर सकते हैं। लता, लते, लताः के स्थान पर सा, ते, ताः का प्रयोग कर सकते हैं। पुष्पम, पुष्पे, पुष्पाणि नपुंसकलिंग शब्दों के स्थान पर तत्, ते, तानि का प्रयोग कर सकते हैं। और मध्यम पुरुष अर्थात श्रोता के लिए त्वम, युवाम, यूयम का प्रयोग कर सकते हैं। और उत्तम पुरुष वक्ता के लिए अहम, आवाम, वयम का प्रयोग कर सकते हैं। अब हम पाठ चार में धातु परिचय सीखेंगे। किसी भी वाक्य को पूरा करने के लिए हमें केवल संज्ञा और सर्वनाम ही नहीं, उसके साथ हमें क्रिया की भी आवश्यकता होती है और उस क्रिया को हम धातु कहते हैं। देखिए अब क्रिया क्या होती है। जिन शब्दों के द्वारा किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है उन्हें धातु कहते हैं। जैसे गम मैंने जाना, पठ मैंने पढ़ना, आदि। धातु रूप पुरुष वचन व काल के अनुसार चलते हैं और धातु रूप के काल को हम लकार कहते हैं। इसके बारे में आप लकारों के बारे में आगे पढ़ेंगे। धातुएँ दो प्रकार की होती हैं। नंबर एक, अपरिवर्तनीय। नंबर दो, परिवर्तनीय। अपरिवर्तनीय जो जैसी धातु है उसको हम उसी प्रकार प्रयोग करते हैं। जैसे पट पट का प्रयोग हम पटती पटत पठंती इसी प्रकार करेंगे। भ्रमती भ्रमत भ्रमती। लेकिन परिवर्तनीय धातुएँ वे धातु होती हैं जिनका शब्द बदलकर हम उन्हें प्रयोग करते हैं। जैसे गम धातु है तो गम धातु को हम गच्छति गच्छत गच्छन्ति की तरह प्रयोग करेंगे। पहले हम अपरिवर्तनीय धातुओं के बारे में पढ़ेंगे। अपरिवर्तनीय धातुओं के कुछ उदाहरण देखिए। पठ धातु पढ़ना, पठती पठत पठंती। पठती मैंने एक पढ़ता है, जैसे यहाँ आप तस्वीर में भी देख रहे हैं कि एक बालक पढ़ रहा है तो बालकः पठती, बालक पढ़ता है, तो पठती मतलब एक पढ़ता है। पठतः, पठत क्या है? द्विवचन, तो दो पढ़ते हैं और जहाँ दो से ज़्यादा पढ़ते हैं उसके लिए हम क्रिया पठंती का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर एक के पढ़ने के लिए पठती, दो के पढ़ने के लिए पठत और दो से अधिक के पढ़ने के लिए पठंती का प्रयोग करते हैं। इसी के बाद आगे देखिए लिख, लिखती लिखता लिखंती। लिखती मैंने एक लिखता है या लिखती है, लिखता मैंने दो लिखती हैं या लिखता है, और लिखंती मैंने अनेक लिखते हैं या लिखती हैं। इसी प्रकार आगे और कुछ उदाहरण देखेंगे। हस्ती हस्त हसंती, हस्ती एक हंसता है, हस्त दो हँसते हैं, हसंती अनेक हँसते हैं। खेल की देखिए, खेलती खेलता खेलंती। इसी प्रकार आगे और देखिए उदाहरण। खाद मैंने खाना, एक खाती है या खाता है खादती, दो खाते हैं या खाती है खादतः, और अनेक खाते हैं या खाती है खादंती। वद धातु में वदती वदत वदंती। अब आपने एक बात ध्यान से देखी होगी, जैसे वद है तो वदती, खाद है तो खादती, लिख है तो लिखती, पठ है तो पठती। जिनको हम उसी प्रकार प्रयोग करते हैं तो ये धातुएँ होती हैं अपरिवर्तनीय धातुएँ। अब हम देखते हैं परिवर्तनीय धातुएँ। परिवर्तनीय धातुओं के मूल रूप में परिवर्तन करके उन्हें प्रयोग किया जाता है, जैसे पा पा को हम पिबती पिबत पिबंती, पाती पाते पा, पांती नहीं बोलते हम, क्या लेंगे इसका शब्द हम? पिब, लेकिन धातु का नाम है पा, तो इसका हमने रूप बदलकर इसको प्रयोग किया है, तो इसीलिए ये कहलाती हैं परिवर्तनीय धातुएँ। तो पाक धातु जो है पिबती पिबत पिबंती, एक पीता है पिबती, दो पीते हैं पिबत और दो से अधिक पीते हैं तो पिबंती। इसके बाद आगे देखिए दृश्य, दृश्य धातु को हम पश्य लेकर चलते हैं। पश्यति पश्यत पश्यन्ति, एक देखता है पश्यति, दो देखते हैं पश्यत और दो से अधिक देखते हैं तो पश्यन्ति। उसके बाद है गम, गम धातु गच्छ, गच्छ की तरह चलेगी, गच्छति गच्छत गच्छन्ति, एक जाता है दो जाते हैं और गच्छन्ति अनेक जाते हैं। नृत्य, नृत्य धातु है लेकिन प्रयोग हम नृत्य शब्द का करते हैं। नृत्यति एक नाचती है, नृत्यतः दो नाचती हैं और नृत्यंती अनेक नाचती हैं। घ्रा, घ्रा मैंने सूंघना, इसको हम जिघ्र शब्द लेकर चलते हैं। जिघ्रति जिघ्रत जिघ्रति, जिघ्रति एक सूंघती है, जिघ्रत दो सूंघती हैं और जिघ्रंती अनेक सूंघती हैं। तो इस प्रकार हम धातुओं का प्रयोग करते हैं। अब एक और देखिए त्रि, त्रि, त्रि को हम तर, तर शब्द लेकर प्रयोग करेंगे। तरती तरतः तरंती, एक तैरता है उसके लिए तरती, दो तैरते हैं उसके लिए तरत और अनेक तैरते हैं उसके लिए हम तरंती शब्द धातु का प्रयोग करेंगे। इसके बाद देखिए कुछ छोटे-छोटे वाक्य के उदाहरण देखिए। पढ़ता है, एक पढ़ता है और उसके साथ हमने स लगा दिया, स सर्वनाम, स पठती, वह पढ़ता है। सा पठती, सा देखो स्त्रीलिंग है, स तौते और सा तेता, आपने पीछे सर्वनाम परिचय में पढ़ा है ये। स पठती वह पढ़ता है और सा पठती वह पढ़ती है। दोनों पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में क्रिया हमेशा समान रहती है, चाहे कोई भी पुल्लिंग हो, लेकिन क्रिया में धातु जो है स्त्रीलिंग के साथ हो, चाहे पुल्लिंग हो, चाहे नपुंसकलिंग हो, सबके साथ एक समान क्रिया का प्रयोग होता है। जैसे तौ पठतः, वे दो पढ़ते हैं, और ते पठतः, वे दो पढ़ती हैं। ते पठंती, वे सब पढ़ते हैं, और ता पठंती, वे सब पढ़ती हैं। त्वम पठसी, तुम पढ़ते हो, लेकिन हम इसमें तुम पढ़ती हो, ये भी हमारा ठीक होगा। स्त्रीलिंग के लिए भी हम त्वम पठसी बोलेंगे और पुल्लिंग के लिए भी हम त्वम पठसी लेंगे, क्योंकि सर्वनाम हमारे सामने लड़का हो या लड़की हो, दोनों को ही त्वम बोलेंगे। तो सर्वनाम जो मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, दोनों सर्वनाम स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में एक जैसे रहते हैं। तो त्वम पठसी तुम पढ़ते हो या तुम पढ़ती हो। युवाम पठतो, तुम दोनों पढ़ते हो या तुम दोनों पढ़ती हो। यूयम पठत, तुम सब पढ़ते हो या तुम सब पढ़ती हो। अहम पठामी, मैं पढ़ता हूँ या मैं पढ़ती हूँ। आवाम पठावह, हम दोनों पढ़ते हैं या हम दोनों पढ़ती हैं। वयम पठामः, हम सब पढ़ते हैं या हम सब पढ़ती हैं। इस तरीके से आपने छोटे छोटे वाक्य भी देखे कि हम उन्हें किस तरह संस्कृत में धातु का प्रयोग करते हैं। अब आप पूरा पाठ पढ़ोगे और अभ्यास कार्य अपनी कॉपी में करोगे। धन्यवाद।